आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आपने Soil Moisture Sensor Proteus में ऐड करना है। तो उसके लिए आपके पास एक एक्सटर्नल लाइब्रेरी होनी चाहिए। लाइब्रेरी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप ये लाइब्रेरीज डाउनलोड कर सकते हैं। ये एक जिप फाइल है, इसको डाउनलोड करके अनजिप कर दें या एक्सट्रैक्ट हेयर कर दें। उसके बाद एक्सट्रैक्ट हेयर करने के बाद आपके पास ये फोल्डर आ जाएगा। इसको आप ओपन करें और ओपन करने के बाद इन तमाम फाइलों को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करके उसको कॉपी करें इनको, और कॉपी करने के बाद वहाँ पर जाएँ जहाँ के जहाँ पर आपके पास Proteus इंस्टॉल है। तो वो आपको कहाँ से मिलेगा, यहाँ से आप Proteus सर्च कर लें और उसके आइकन के ऊपर राइट क्लिक करके ओपन फाइल लोकेशन पे जाएं, उसके ऊपर क्लिक करें। उसके बाद Proteus के मेन फोल्डर में आए, एक स्टेप बैक जाएं, ठीक है। यहाँ पर Proteus का मेन फोल्डर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर लाइब्रेरीज़ के नाम से आपको एक फोल्डर मिलेगा, इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन कर दें और इसमें वो तीनों फाइल पेस्ट कर दें। मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं पेस्ट नहीं करना चाहता, मैं कैंसिल कर देता हूँ। और उसके बाद आपके पास अगर Proteus पहले से ओपन है तो उसको क्लोज़ करके रीओपन कर दें। उसके बाद कंपोनेंट मोड पे सेलेक्ट करके क्लिक करके यहाँ से आप लाइब्रेरी से सर्च कर सकते हैं। यहाँ से आप सर्च करें Soil Moisture, ठीक है। सॉइल लिखेंगे तो खुद ब खुद आ जाएगा। तो इसके ऊपर आप क्लिक करके ओके कर दें। ओपन करने के बाद आप इसको Proteus में कहीं पे भी रख सकते हैं, ठीक है। रखने के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको पिन नंबर बता दूं, इसमें कुछ ज़रूरी पिन हैं, उनको समझना ज़रूरी है। मैंने जूम कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले वीसीसी है, तो वीसीसी को आपने हमेशा फाइव वोल्ट ही देना है। उसके बाद यहाँ पर ग्राउंड है, तो इसको आपने हमेशा ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर एन आठ है, तो आपने ये आर्डिनो के एनालॉग पिन के साथ इंटरफेस करना है, कनेक्ट करना है, या माइक्रो कंट्रोलर के साथ। उसके बाद एक टेस्ट पिन है यहाँ पर, तो टेस्ट पिन जो है उसको आपने वेरिएबल रजिस्टर के साथ या पोटेंशियोमीटर के साथ कनेक्ट करके उससे आप Soil Moisture की वैल्यू चेंज कर सकते कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको इसी तरह आप यूज़ करेंगे। इसमें एक आपने लाइब्रेरी भी ऐड करनी है, तो हेक्स फाइल आपके जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया वहाँ से आप जब डाउनलोड करेंगे, इसमें इसमें एक हेक्स फाइल है डॉट हेक्स के नाम से, तो इसको भी आपने यहाँ पर पुट करना है, अदरवाइज़ ये काम नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ से इसको आप सर्च कर लेंगे और उसको ओपन क्लिक करके ओके कर देंगे, ठीक है। तो इसी तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं लाइब्रेरी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल विजिट करें। आपको बहुत सारे आर्डिनो related प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, बहुत सारे लाइब्रेरीज आपको मिल जाएंगे, सेंसर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।